हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel study circle 24 में। तो डियर स्टूडेंट्स, आज के वीडियो में हम देखने वाले हैं masik mulyankan अगस्त महीने का, कक्षा 9वीं विषय हिंदी। तो चलिए देखते हैं। इससे पहले यदि आप चैनल पर नए हैं, पहली बार आए हैं, तो आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आपके मंथली असाइनमेंट यानी जो आपका masik mulyankan है उसके सभी महीनों के मूल्यांकन के जो क्वेश्चंस पेपर के आंसर हैं वो आपको हमारे चैनल के माध्यम से मिल जाएगा, राइट। तो वीडियो को बिल्कुल लाइक करें, शेयर करें, ओके। और यदि किसी प्रश्न में आपको डाउट आता है तो आप वीडियो के कमेंट सेक्शन में कमेंट भी कर सकते हैं। पहला प्रश्न देखिए, यहाँ पर सही विकल्प चुनना है। हकीकत में किस्मत किसे कहते हैं? तो इसका सही आंसर हो जाएगा यहाँ से मेहनत। नेक्स्ट है, अब्राहम लिंकन ने पत्र किसके नाम लिखा था? तो शिक्षक के नाम लिखा था। फिर अगला प्रश्न है, रन फॉर यूनिटी मैराथन दौड़ कितने किलोमीटर की थी? तो 30 किलोमीटर की थी, ठीक है। नेक्स्ट, विश्व का सबसे बड़ा अंतरिक्ष संस्थान कहाँ है? इसरो। अगला प्रश्न देख लीजिए, निम्न कथनों पर सत्य और असत्य की जांच करनी है आपको। हरी घास में चलना, हरी घास में चलना स्वास्थ्य के लिए लाभदायक है, ये सही है। शहर के निवासी को गैस की रोटियां व गिलास भरकर लस्सी ही चाहिए जिससे वे खुश हो जाएं, ये असत्य है। नेक्स्ट, अगला प्रश्न देख लीजिए। प्रश्न के उत्तर देखना है आपको कि दिए गए शब्दों पर आधारित मुहावरों का वाक्यों में प्रयोग कर प्रयोग कीजिए। तो बिल्ली, सांप और ऊँट। तो बिल्ली के लिए आप क्या लिख सकते हैं कि 100 चूहे खाकर बिल्ली हज को चली। सांप के लिए आप प्रयोग कर सकते हैं, पैसे देते समय उसे सांप सूंघ गया। फिर है ऊँट के लिए आप लिख सकते हैं, अठारह साल के लड़के को खाने में दो रोटी तो भूखा नहीं रह जाएगा, ठीक है। अठारह साल मतलब ये अठारह साल के लड़के को खाने में दो रोटी दो तो भूखा नहीं रह जाएगा, भला इसे कहते हैं ऊँट के मुंह में जीरा, ठीक है। इसका मतलब ये हुआ कि अगर 18 साल के लड़के को अगर खाने में केवल दो रो-, रोटी ही दिया जाए तो ये उसके लिए ऊँट के मुंह में जीरा के समान होगा, क्योंकि उसका खुराक ज़्यादा है और उसे कम मिल रहा है। अगला प्रश्न देखिए। अगला प्रश्न आपके पास, नीचे लिखे प्रश्नों के उत्तर लिखना है। भारतीय जवान के बारे में 2 से 3 वाक्य लिखिए। तो पहला हो जाएगा, भारतीय जवान सीमा पर तैनात रहते हैं, वे देश की रक्षा करते हैं, अधिकतम समय घर से दूर रहते हैं।
अगला प्रश्न देख लीजिए, नीचे लिखे स्वादानुसार आपको जो भी व्यंजन पसंद है उनके नाम लिखना है। मीठा, ठीक है, नमकीन और खट्टा, तो आप अपने अनुसार लिख सकते हैं। अगला देख लीजिए, कल्पना करें कि आप मंगल ग्रह पर हैं, सरल शब्दों में अपनी कल्पना को कलमबद्ध कीजिए, ठीक है, तो अपने अनुसार आपको इसका आंसर लिखना है। ओके, तो ये आपके यहाँ पास अगला प्रश्न देखेंगे, अपने मित्र को जन्मदिन की बधाई देते हुए पत्र लिखना है आपको। तो यहाँ से आप इसके पत्र लिखा गया है तो आप इसे स्क्रीन को शॉर्ट ले लें और इसे लिख लें, पूरा कर लें। ओके, तो इस प्रकार से ये आपका पूरा कंप्लीट होता है। तो मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। आज के वीडियो में इतना ही। आपको सारे मासिक टेस्ट के जितने भी क्वेश्चंस के आंसर हैं उसके सारे वीडियो के लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। ओके, तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.